Hello dosto, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम आपके साथ बहुत ही टेस्टी नाश्ते की recipe share karega, जिसे आप किसी भी तरह के नूडल से बना सकते हैं दोस्तों। बस इतनी ही चीज़ें चाहिए जितना कि पिक्चर में है। recipe बनाने के लिए गैस के ऊपर एक बर्तन रखेंगे और इसमें एक गिलास पानी डालेंगे और आपके घर में जो भी नूडल है ना, वो एक डालना। पानी में बहुत अच्छे से उबाल आने लगा है तो नूडल के साथ जो सैचेट होता है ना मसालों का, उसे डालना बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। गैस की फ्लेम को मीडियम करके हम maggi को कुक कर लेंगे। और ये देखो दोस्तों, maggi हमारी कुक हो गई है और इसका पूरा पानी भी सूख गया है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ करना और इसे ठंडा होने देना। जब तक maggi ठंडी हो रही है, हम अपने ब्रेड के छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे सीजर की मदद से। अगर आपका ब्रेड फ्रेश नहीं है ना दोस्तों, तो आप इसे अपने हाथों से भी ना रफली ऐसे तोड़ सकता है, बहुत ही इजीली ये हो जाती है। और ब्रेड के छोटे छोटे पीसेस हमने कर लिया है दोस्तों। maggi तो हमारी ठंडी हो गई है, तो ब्रेड के छोटे छोटे पीसेस को डाल लेंगे। एक मीडियम साइज के प्याज को स्लाइसेस में काट लिया है, इसे डालेंगे। बारीक कटी हरी मिर्च, तीखा आप कम ज़्यादा कर सकती है दोस्तों। बारीक कटी धनिया की पत्ती, हाफ टी स्पून जीरा powder, half teaspoon red chilli flakes या फिर आप लाल मिर्च पाउडर डालना। वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। अब हमने जो एक अंडा लिया था ना, उसे तोड़ करके डाल देंगे, इससे ये नाश्ता और भी टेस्टी हो जाता है। अब सभी चीज़ों को अपने हाथों से प्रेस करते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोस्तों, बिल्कुल डो की तरह हो जाता है ये। और ये देखो दोस्तों, बिल्कुल डो का रूप ले चुका है ना मिक्सचर। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पोर्शन ले करके इसे अपने हाथों से ही चपटा कर लेंगे। और ये देखिए बिल्कुल टिक्की का शेप दे दिया है हमने। इसी तरह से सारे बना करके तैयार कर लेंगे। और ये देखो दोस्तों, इतनी सारी टिक्कियाँ हमने बना लिया है। चलो अब हम इनको सेलो फ्राई करके आपको दिखाता है। अपनी टिक्कियों को सेलो फ्राई करने के लिए गैस के ऊपर एक पैन रखना और उसमें टू टीस्पून तेल डालकर इसे फैला लेना। तेल गर्म होने पर हम इसमें एक एक करके अपनी टिक्कियों को डाल देंगे और इसे सेट करेंगे। अगर आप ज़्यादा तेल डालेगा ना दोस्तों, तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा, लेकिन हम इसे हेल्दी वर्जन में बना रहे हैं इसलिए सेलो फ्राई कर रहे हैं। अलटते पलटते हुए मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई कर लेंगे।
हम इसे तब तक अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे दोस्तों, जब तक ये बिल्कुल क्रिस्पी और इसके ऊपर अच्छा सा कलर ना आ जाए। ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और झटपट बन करके तैयार हो जाती है दोस्तों। बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, बड़े भी ना बहुत ही चाव से खाते हैं। और ये देखो, नाश्ते के ऊपर बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और बाकी बचे नाश्ते को भी मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। नाश्ता तो हमारा तैयार हो गया है। दोनों तरफ़ से बहुत ही अच्छा कलर आया है, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से उतने ही सॉफ्ट हैं। आप इसे गर्मा गर्म टोमेटो केचप के साथ सर्व करना बहुत ही ज़्यादा ये अमेजिंग लगता है खाने में। आप इसे सुबह के नाश्ते में झटपट बना सकती है दोस्तों, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगती है, या फिर शाम की चाय के साथ खाना बहुत ही मज़े की लगती है। तो आज की recipe अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आए आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना जिससे मेरे रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिले। Thank you.